सुप्रीम कोर्ट आरक्षण के अंदर कोटा के अंदर कोटा देने की बात क्यों कर रही है? जीतन राम मांझी इस बात का support क्यों कर रहे हैं? चिराग पासवान इस बात का विरोध क्यों कर रहे हैं? इन सभी बातों को आज हम आपको तथ्यों के आधार से समझा देंगे और समझा देंगे कि बिहार के एससी, एसटी और दलित जातियों की हालत जो है वो कैसी है, बिहार में सरकारी नौकरी का आलम कैसा है, कौन से एससी और एसटी जाति के पास कितना सरकारी नौकरी है, राजनीति में कितना दबदबा है। आज के इस रिपोर्ट से हम बता देंगे आपको और बता देंगे कि आखिर क्यों जीतन राम मांझी जो हैं इस बात का support कर रहे हैं और क्यों अन्य तमाम बड़ी-बड़ी पार्टियां जो हैं इस बात का विरोध कर रही है, क्यों तमाम बड़े-बड़े जो एससी एसटी के संगठन है वो इस बात का विरोध कर रहे हैं। लेकिन उससे पहले आप हमारा परिचय जान लीजिए। नमस्कार, मेरा नाम वेद प्रकाश है। आप जनता जंक्शन देखना शुरू कर चुके हैं और कैमरे के पीछे हैं विशाल। याद कीजिए, कुछ दिनों पहले बिहार में जातिगत जनगणना हुई थी और उस जातिगत जनगणना में हर व्यक्ति का जाति पता किया गया था और उसके अलावे वो काम क्या करता है, सरकारी नौकरी करता है या नहीं, उसके पास जमीन कितनी है, उसकी आमदनी कितनी है, वो राजनीति में एक्टिव है कि नहीं, इन तमाम चीजों पर बात हुई थी और रिपोर्ट तैयार करने के बाद जो है सार्वजनिक किया गया था। और उसी जातिगत जनगणना के रिपोर्ट के हवाले से आज हम पोल खोलेंगे। पोल ऐसा कि आपका नींद उड़ जाएगा और तमाम दलित जातियों को लेकर के आपका भ्रम दूर हो जाएगा। जो आपको लग रहा है कि सड़कों पर उतर के जो लोग विरोध कर रहे हैं उनका हक मारा जा रहा है, तो उनके बारे में भी हम आपको बता देंगे और आपको समझते ये देर नहीं लगेगी कि आखिर इस बात को लेकर के इतना हो हल्ला क्यों हो रहा है। तो आइए सबसे पहले हम बताना शुरू करते हैं। हम एक तरफ बताते हैं आपको जाति, कौन सी जाति का आबादी कितना है और उसका सरकारी नौकरी में कितना प्रतिशत है, मतलब कितने प्रतिशत लोग उसका सरकारी नौकरी करते हैं। पासवानों की आबादी जो है बिहार के जातिगत जनगणना के अनुसार पांच दशमलव तीन एक प्रतिशत है और उनमें से एक दशमलव चार चार प्रतिशत पासवान जो हैं वो सरकारी नौकरी करते हैं। और सबसे ज्यादा सरकारी नौकरी वाले दलित जाति की अगर बात की जाए तो पासवान जो है वो सबसे ऊपर है। पासवानों के पास सबसे ज्यादा सरकारी नौकरी है बिहार में। उसके बाद दूसरे नंबर पर जातिगत जनगणना के अनुसार आते हैं रविदास। रविदास जो है पांच दशमलव तीन एक फीसदी है बिहार में जातिगत जनगणना के आंकड़े के हिसाब से। और सरकारी नौकरी में इनके हिस्सेदारी की बात की जाए तो ये दूसरे नंबर पर आते हैं सरकारी नौकरी के मामले में भी इनकी आबादी के हिसाब से ये जो है एक दशमलव दो जीरो प्रतिशत जो है लोगों के पास सरकारी नौकरी है। उसके बाद दो ऐसी दलित जातियां हैं जिनका प्रतिशत बिहार में एक प्रतिशत से भी कम है जातिगत जनगणना के अनुसार, लेकिन उनके पास सरकारी नौकरी बहुत है। अगर बात की जाए धोबी की, तो धोबी की जातिगत जनगणना के अनुसार जो आंकड़ा रहा है वो जीरो दशमलव आठ तीन प्रतिशत रहा है। लेकिन अगर बात सरकारी नौकरी की की जाए तो इनके पास तीन दशमलव एक चार फीसदी लोगों के पास सरकारी नौकरी है। उसके बाद पासी समुदाय की बात की जाए तो जीरो दशमलव नौ आठ प्रतिशत जो है इनकी आबादी है बिहार के जातिगत जनगणना के अनुसार। लेकिन इन पासी जाति के लगभग दो प्रतिशत लोगों का सरकारी नौकरी है। अब आप इस बात को समझिए कि जिन लोगों के पास सरकारी नौकरी सबसे ज्यादा है वो लोग आखिर इस बात का विरोध क्यों नहीं करेंगे कि कोटा के अंदर कोटा दिया जाए। हम ये बात तथ्यों के आधार पर कह रहे हैं और इसलिए कह रहे हैं कि बिहार की बाकी जो 18 दलित जातियां हैं उनका स्थिति यह है कि उनके पास सरकारी नौकरी में नाम मात्र का जगह है। बिहार की तीसरी सबसे बड़ी दलित जाति जो है वो है मुसहर है। मुसहर की आबादी तीन दशमलव आठ प्रतिशत है, लेकिन सरकारी नौकरी की अगर बात की जाए तो मात्र तीन दशमलव आठ में से जीरो दशमलव दो छह प्रतिशत लोगों के पास ही सरकारी नौकरी है। अब इस बात को आप समझिए कि जीतन राम मांझी जो हैं इस बात का आह्वान करते हैं, नीतीश कुमार को इस बात का सिफारिश करते हैं कि बिहार की 18 जातियों को कोटा देकर के 10 प्रतिशत आरक्षण देना चाहिए। और नीतीश कुमार से ये मांग जीतन राम मांझी क्यों करते हैं? क्योंकि बिहार की 18 दलित जातियां ऐसी है जिनके पास सरकारी नौकरी के नाम पर कुछ भी नहीं है, जिनका राजनीति में वर्चस्व के नाम पर कुछ भी नहीं है। वो जातियां हैं बांतर, बौरी, भुइया, चौपाल, दबगर, डोम, घसिया, हलालखोर, मेहतर या फिर हेला, कंजर, कोरियार, लाल बेगी, नट, पानी, रजवार, तूरी, तनु और फिर मुसहर जाति। ये वो जातियां हैं जिनके पास बिहार में सरकारी नौकरी के नाम पर नाम मात्र का जगह है और इनको शायद आरक्षण की ज्यादा जरूरत है। और इस कारण से ही बिहार के तमाम जो एस सी एस टी नेता हैं जो ज्यादातर उपवर्ग से आते हैं, बड़े दलों से आते हैं, पासवान समुदाय से आते हैं, रविदास समुदाय से आते हैं, वो लोग इस बात का विरोध कर रहे हैं कि कोटा के अंदर कोटा नहीं होना चाहिए। अब इस बात को आप समझिए कि पासवानों की बात की जाए, रविदासों की बात की जाए और मुसहर और पासियों की बात की जाए तो इनके नेता लोकसभा तक में है, संसद भी है, राजद राज्यसभा में भी है और इस कारण से इन लोगों का राजनीतिक महत्व भी बहुत ज्यादा है और इसी कारण से इनको बहुत ज्यादा लाभ जो है सरकारी नौकरियों में मिलता है और आरक्षण का मिलता है। जबकि बाकी की 18 जातियों का जिसका हमने जिक्र किया है उसमें से ज्यादातर जातियों का न तो राजनीतिक प्रतिनिधित्व है और ना ही उनके पास सरकारी नौकरी है। और शायद इसी कारण से जिन लोगों का प्रतिनिधित्व ज्यादा है, जिनकी राजनीति में पकड़ ज्यादा है, वो भारत बंद का आह्वान करते हैं और सड़कों पर उतर करके सुप्रीम कोर्ट के फैसले का विरोध करते हैं। जीतन राम मांझी जब इस बात का विरोध कर रहे थे कि हम भारत बंद के समर्थन में नहीं हैं, तब हम सोच रहे थे कि आखिर ऐसा क्या कारण हो सकता है कि जीतन राम मांझी इस बात का support नहीं कर रहे हैं।
लेकिन जब हमने ये आंकड़ा निकाला, जब हमने इसको अपने आंखों से देखा, तब हमको लगा कि जीतन राम मांझी जो कर रहे थे वो शायद बिल्कुल सही कर रहे थे। और बात अब रही कि कोटे के अंदर कोटा देने की या फिर क्रीमी लेयर की। सुप्रीम कोर्ट कहता है कि क्रीमी लेयर किया जाए, मतलब जिनके पास बहुत ज्यादा सरकारी नौकरी है, जिन जातियों के पास, उनको आरक्षण कम दिया जाए। ऐसा नहीं है कि उनको आरक्षण से बाहर कर दिया जाएगा, उन कोटे के अंदर कोटा बनाया जाएगा और यह निर्धारित कर दिया जाएगा कि उनचास प्रतिशत में से जो आरक्षण है वो आरक्षण में से दस प्रतिशत आरक्षण जो है इन अठारह जातियों के लिए हो जाए, तो इन जातियों को भी बेहद लाभ मिल सकता है और इनका राजनीतिक प्रतिनिधित्व और सरकारी नौकरियों में प्रतिनिधित्व जो है वो बढ़ सकता है। अब आप इस बात को समझिए कि बिहार के तमाम राजनीतिक दल जो है इस बात को लेकर के राजनीति कर रहे हैं, लेकिन तथ्यों की बात कोई नहीं कर रहा है। लोगों को कोई ये नहीं समझा रहा है कि आखिर क्यों ये बात जरूरी है और क्यों कोटे के अंदर कोटा होना चाहिए। बाकी इस खबर को लेकर क्या आप क्या सोचते हैं और कोटे के अंदर कोटा को लेकर के सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है, बिहार का जातिगत जनगणना का जो रिपोर्ट है, सरकारी आंकड़ा है, उसके बारे में आप क्या सोचते हैं? हमने जो आपको रिपोर्ट बताया इसके बारे में आप क्या सोचते हैं? अपनी राय कमेंट करके हम तक भेज दीजिएगा और देखते रहिएगा जनता जंक्शन। बहुत बहुत धन्यवाद।